हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल स्वाज मैं आपकी से शेयर कर रही हूँ ओजो मैक्स कॉम्पैक्ट रेस्पिरेटरी वेपराइजर का रिव्यू इसका प्राइज है 190 रूपीज और यह प्रोड़क्ट आपको एमेजन फ्लिप कार्ट पे इजीली मिल जाएंगा यह प को हेड़क की प्रॉब्लम है तो उसमें भी यह यूज हो सकता है और यह ब्लड सर्कुलेशन एंड इम्मिन सिस्ट्रिम को इंप्रू करता है और माइन और बॉड़ी को क्लीन करता है और पोर्स को भी क्लीन करता है तो यहाँ पर इसके पूरे फंक्शन्स और इसको कैसे यूज करना है यह दिया हुआ है यहाँ पर कौनकौन सी प्रिकॉशन रखनी है वो भी दिया है और आपको पूरा इंस्ट्रक्शन इसका पढ़ लेना है इस तरह से इसके साथ मैनुएल मिलता है तो आपको यह मशीन यूज करने से पहले इसे अच्छी से पढ़ लेना है और इसके बादी इसे यूज करना है और इस पे लिगा है कि अगर आप ब्लॉक नोस को ठीक करने के लिए यूज करते हो तो इसमें कोई भी सॉल्ट या मेडिसिन ने डालना है बैसिकली आपको सिर्फ इसको वाटर डालके ही यूज करना है तो फ्रेंड्स कुछ एक देड़ मिनिट के बाद इसके यहां से जो है न वो स्ट्रीम निकलनी शुरू हो जाती है शायद आप देख पा रहे हूँ ठीक है तो आपको इसको यूज करते समय टेबल पे स्टेडिली लख रहा है इसको शेक नहीं करना है क्योंकि यह बहुत ज्यादा भी गरम हो गया है तो आप इसे फेस पे स्ट्रीम ले सकते हो मैंने इसे फेस पे स्ट्रीम लेने के लिए ही पर्जिस किया है तो वन नाइन्टी रुपीज में यह एक डीसेंट प्रोड़क्ट है यह प्रोड़क्ट बहुत अच्छा भी नहीं है और बहुत बूरा भी नहीं है अगर आप क्लीन अप अगरे करते हो या फिर कभी आपको स्ट्रीम लेना है तो उसके लिए बहुत ही हैंडी और कॉम्पैक्ट प्रोड़क्ट है यह हाँ और इसमें एक यहां पर दिया है कि आपको जो है वो प्यूर वाटर यह आरू का वाटर वगेरे यूज नहीं करना है नी तो वो पानी गरम होने के लिए ज्यादा टाइम लगेंगा एस इस पर लिखा है तब को टैप वाटर ले सकते हो आप और इसको बहुत केरफूल हेंडल करना क्योंकि यह हीट होने के बाद बहुत जाता गरम हो जाता है तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि आप एक डिसेंट प्राइस में कोई अच्छा स्प्रीमर मिल जाए तो आप इसे पर्जेस कर सकते हो तो फ्रेंड्स यह था मेरा रिव्यू थैंक्यू फॉर व